Study I Q I A S, अब तैयारी हुई affordable. How Renaissance changed the world. Welcome to study I Q. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, जरा सोच कर देखिए, जब आप कभी एक गहरी नींद से जागने की कोशिश करते हैं तो क्या होता है? नींद टूट जाने के बाद भी आपको अपनी तंद्रा से बाहर आने में कुछ वक्त लगता है। अपने आरामदायक बिस्तर को छोड़कर पूरी तरह चैतन्य होने और कुछ प्रोडक्टिव काम शुरू करने के बीच भी कुछ अंतराल रहता है। यानी कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि गहरी नींद से पूरी तरह जागने की ये पूरी प्रक्रिया भी कुछ लंबी होती है। अब जरा सोचकर देखिए, अगर ये नींद सदियों पुरानी हो तो इससे बाहर आने में कितना समय लगेगा? फिफ्थ टू सिक्स्थ सेंचुरी में वेस्टर्न रोमन एम्पायर के पतन के बाद से लेकर अपने मिडिल एजेस की लगभग थर्टीन्थ टू फोर्टीन्थ सेंचुरी तक समूचा यूरोप भी ऐसी ही एक गहरी नींद में मगन था। यहां का समाज बहुत सी कुरीतियों, धर्म पर आधारित कट्टर आडंबरों और फ्यूडलिज्म की राजनैतिक उथल पुथल से ग्रसित था। यह वो समय था जब यूरोप में विज्ञान, संस्कृति और इंडिविजुअल इंडिपेंडेंस का सर्वाधिक डिप्रिसिएशन हुआ। इस अंतराल के इतिहास के संदर्भ में बमुश्किल कोई ठोस लिखित साक्ष्य देखने को मिलता है। अतः प्रकाश और अंधकार के विरोधाभास को प्रकट यानी लाइट वर्सेस डार्कनेस की डाइकोटॉमी को डिपिक्ट करने के उद्देश्य से इस काल को डार्क एजेस या अंधकार युग कहा जाता है। चूंकि यूरोप की ये नींद सदियों पुरानी थी, इसीलिए उसे इससे बाहर आने में भी कुछ शताब्दियों का लंबा अंतराल लगा। लेकिन फाइनली जब वो इस अंधकार युग से बाहर आया तो ऐसा प्रतीत हुआ जैसे उसका पुनर्जन्म हो गया हो। इसी को हम renaissance या पुनर्जागरण कहते हैं। तो क्या था ये renaissance, कैसे इसकी शुरुआत हुई और इसका दुनिया पर क्या प्रभाव पड़ा, इसी की चर्चा आज हम करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। What is renaissance? दोस्तों, renaissance एक फ्रेंच भाषा का शब्द है जिसका लिटरल मीनिंग है रीबर्थ। यूरोप का यह renaissance एक इंटेलेक्चुअल, कल्चरल और लिबरल मूवमेंट था जो एंशिएंट ग्रीस और रोम की क्लासिकल आर्ट और फिलोसॉफिकल इंटेलेक्ट से प्रेरणा लेकर सबसे पहले इटली में शुरू हुआ। यह किसी एक नियत तारीख पर हुई कोई ऐतिहासिक घटना नहीं थी, बल्कि यह समुद्र में उठी उस लहर की तरह था जो भले ही यूरोप के एक कोने से उठी हो, पर इसकी तरंगें आने वाली सदियों में विश्व के कोने कोने तक फैल गईं और इसने न केवल यूरोप को बल्कि संपूर्ण विश्व को ही झकझोर कर जागृत होने पर विवश कर दिया।
renaissance ही वो पीरियड था जब यूरोप अपनी मिडिल एजेस की बेड़ियों को तोड़कर मॉडर्न एज में कदम रख रहा था। ह्यूमनिज्म और रियलिज्म की नींव पर एस्टैब्लिश्ड यूरोप का यह पुनर्जागरण अपने आप में अनूठा था। आप आर्ट की बात करें या कल्चर की, फिलॉसफी की बात करें या साइंस की, पॉलिटिक्स की बात करें या बिजनेस की, शायद ही कोई फील्ड ऐसा हो जो इसके प्रभाव से अछूता रह गया हो। तो आइए अब इसके प्रभाव को जानने और समझने की कोशिश करते हैं। How Renaissance changed the world. दोस्तों, क्या आपने कभी डोमिनो इफेक्ट के बारे में सुना है? देखिए, ये एक चेन रिएक्शन की तरह होता है, जहां कहीं दूर हुआ एक इंसिडेंट सिमिलर इंसिडेंट्स के होने की एक चेन शुरू कर देता है और अपने इस इंटर इफेक्ट की वजह से एक साथ दूसरी, दूसरी के साथ तीसरी घटनाओं की घटित होने का एक सिलसिला सा शुरू हो जाता है। ऐसे ही बहुत से चेन रिएक्शंस renaissance पीरियड में यूरोप से शुरू हुए। लगभग इलेवेंथ सेंचुरी की शुरुआत में यूरोपियन कंट्रीज के आउटर वर्ल्ड और खास तौर पर अरब देशों से बढ़ते व्यापारिक संबंधों के चलते यहां की आर्थिक समृद्धि बढ़ने लगी। इसी समृद्धि ने आगे चलकर यूरोप में फ्यूडलिज्म के पुराने तंत्र को तोड़कर ह्यूमनिज्म की सोच को जन्म दिया। इसका एकमात्र ध्येय था ह्यूमन डेवलपमेंट एंड वेलबींग। अब समाज का केंद्र भी रिलीजन या रूलर से हटकर कॉमन मैन पर केंद्रित होने लगा था और इसी के साथ डॉगमा या रिलीजियस सुपरस्टिशंस की जगह लॉजिकल और रैशनल थिंकिंग को बढ़ावा मिलने लगा। इसी के चलते रियलिज्म पर बेस्ड ह्यूमन सेंट्रिक फिलॉसफीज का जन्म हुआ। चाहे आप सेक्युलरिज्म के कॉन्सेप्ट को देखें या हम इसके कई सदियों बाद फ्रेंच रेवोल्यूशन के दौरान डेवलप हुए इक्वालिटी, लिबर्टी और सोशलिज्म के कॉन्सेप्ट की बात करें, ये सभी renaissance में शुरू हुई इसी चेन रिएक्शन का नतीजा थे। यही नहीं, सोशलिज्म की थियोरी की विरोधी माने जाने वाली कैपिटलिज्म के रियलिस्टिक इंटरप्रिटेशन की शुरुआत भी यहीं से हुई, जिसके चलते रिलीजन और आउटवर्ल्डली प्लेजर की जगह economic development, real life achievements और ह्यूमन लाइफ कंफर्ट को वरीयता दी जाने लगी। अतः हम कह सकते हैं आज की रियलिस्टिक फिलोसॉफिकल थियरीज में से ज्यादातर की जड़ें आपको इसी पीरियड में देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर हम आर्ट की बात करें तो हम ये बात दावे के साथ कह सकते हैं कि आपकी आर्ट में कितनी भी कम दिलचस्पी क्यों ना हो, आपने लियोनार्डो दा विंची और उनकी फेमस पेंटिंग मोनालिसा के बारे में तो जरूर सुना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये फेमस पेंटिंग और इसके साथ आने वाले समय की रियलिज्म बेस्ड आर्ट की नींव भी इसी दौरान पड़ गई थी। सिर्फ विंची ही नहीं, जियोटो, मिकेलेंजेलो और राफेल जैसे पेंटिंग की दुनिया के धुरंधर इसी समय पर अपनी कला को नया रूप दे रहे थे। वहीं दूसरी ओर अगर हम लिटरेचर की तरफ देखें तो अपनी पॉलिटिकल फिलॉसफी के लिए मशहूर निकोलो मैकियावेली और ड्रामा फील्ड के पितामह शेक्सपियर भी इसी दौर की उपज थे।
इन सभी के लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क ने आने वाले समय पर अमिट छाप छोड़ी, जिसका रिफ्लेक्शन हम आज तक देख सकते हैं। यही नहीं, यूरोपियन इंपीरियलिज्म के दौरान इंडिया और अन्य कंट्रीज में बनाए गए बहुत से आर्किटेक्चरल एलिमेंट्स भी renaissance पीरियड का ही एक रिपल इफेक्ट है। अगर हम इस समय की सोसाइटी की बात करें तो जहां पहले यहां का समाज चर्च, ऑर्थोडॉक्स रिलीजन और फ्यूडल लॉर्ड्स के मकड़ जाल में उलझा हुआ था, वो अब इनोवेशन और साइंटिफिक थिंकिंग की ओर बढ़ चला था। ये एक तरह से पॉलिटिकल और इंटेलेक्चुअल रिवोल्ट का समय था। हालांकि ये इतना आसान नहीं था, और जैसा कि हमने शुरू में बताया कि यूरोप को अपनी सदियों की नींद से जागने में बहुत समय भी लगा। इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण यहां पर सदियों से चली आ रही चर्च से संबंधित धर्मांधता और हठधर्मिता की मानसिकता भी थी, जो तेजी से आते इन बदलावों और साइंटिफिक इनोवेशंस का पुरजोर विरोध करती रही, क्योंकि ये साइंटिफिक रेवोल्यूशन उनकी मान्यताओं पर भी चोट कर रहा था। लेकिन ये न्यूली फाउंड ह्यूमनिज्म की सोच ही थी जिसने उस समय यूरोपियन देशों के बीच भी एक होड़ सी शुरू कर दी थी कि कौन किस फील्ड में क्या नई करामात दिखाता है। Spain, Portugal, France, Britain, Dutch सब एक दूसरे को पीछे छोड़कर आगे निकल जाना चाहते थे। इस नई प्रतियोगी मानसिकता ने ही renaissance को इतना प्रभावशाली बनाया, जिसके चलते इनलाइटनमेंट का ऐसा दौर चला जहां एक ओर पोलैंड के कोपर्निकस अपनी हीलियोसेंट्रिक थियरी के लिए चर्च का विरोध झेल रहे थे, वहीं दूसरी ओर इटली के गैलीलियो टेलीस्कोप की खोज करके और जर्मनी में बैठे केपलर अपनी मैथमेटिकल इक्वेशन से कोपर्निकस की हाइपोथेसिस को सॉलिडिफाई कर रहे थे। renaissance में पैदा हुई इसी scientific temperament and rational thinking की लहर ने ही हमारे आज के साइंटिफिक एडवांसमेंट की नींव रखी। Physics, maths, astrology, human anatomy, naval technology सहित साइंस के हर फील्ड में नए नए आविष्कारों का एक दौर सा शुरू हो गया। लेकिन दोस्तों, इसी बीच कुछ ऐसा हुआ जिसने ज्ञान और चेतना की इस चेन रिएक्शन को और अधिक तेजी दे दी। शायद लाखों साल पहले की गई आग की खोज मानव इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण घटना थी, लेकिन इसके बाद यदि किसी का नाम लिया जाना चाहिए तो वो होगा प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार, जो फिफ्टींथ सेंचुरी के फर्स्ट हाफ में हुआ, क्योंकि इसने एजुकेशन और रोज जन्म ले रहे इन न्यू आइडियाज के प्रचार प्रसार में एक बहुत अहम भूमिका निभाई। और ये renaissance के दौरान शुरू हुई साइंटिफिक अप्रोच ही थी जिसने आगे जाकर यूरोप में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को जन्म दिया। और अगर हम कड़ियों से कड़ियां मिलाने की कोशिश करें तो आज की जिस scientifically advanced twenty first century का हम दम भरते हैं, उसकी पहली कड़ी हमें यूरोप के इस renaissance में ही मिलेगी।
दोस्तों, आपको शायद ये जानकर भी आश्चर्य होगा कि दुनिया में बैंकिंग सेक्टर की शुरुआत भी इसी दौर में हुई थी। इटली के मेडिची बैंक और बी एम पी एस बैंक दुनिया के सबसे पुराने बैंक्स हैं, जिनका एस्टेब्लिशमेंट इस बात का द्योतक है कि इस दौर में इकोनॉमिक सेक्टर भी renaissance की तरंगों से अछूता नहीं रह गया था। और आज का हमारा fully developed financial and banking sector, जिसने शायद हमारे एडवांसमेंट में सबसे अहम भूमिका निभाई और अभी भी निभा रहा है, वो भी इसी इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन की देन है। लेकिन इतने योगदान गिनाने के बाद भी हम कह सकते हैं कि यूरोप में आए renaissance का सबसे बड़ा आफ्टर इफेक्ट तो कुछ और ही है। जैसे जैसे नए विचारों और साइंटिफिक टेम्परामेंट का प्रसार हो रहा था, लोगों के बीच और अधिक जानने की लालसा भी बढ़ती जा रही थी। साथ ही यूरोप में प्रोड्यूस हो रही नई नई चीजों के लिए नए मार्केट्स की तलाश भी जोरों पर थी। इसी के फलस्वरूप फिफ्टींथ सेंचुरी में अलग अलग यूरोपियन देशों से कई सी एक्सपेडिशंस शुरू किए गए, जिनमें से फोर्टीन नाइंटी टू में कोलंबस का इंडिया के लिए शुरू किया गया एक्सपेडिशन शायद ह्यूमन history का सबसे इंपॉर्टेंट सी एक्सपेडिशन है। इसलिए नहीं कि उसने स्पेन से इंडिया के लिए एक नया समुद्री मार्ग खोज निकाला था, क्योंकि उसका श्रेय तो पोर्चुगल के वास्को द गामा को दिया जाता है, जिसने यह कार्य फोर्टीन नाइंटी एट में किया। बल्कि कोलंबस का समुद्री सफर इसलिए ऐतिहासिक है क्योंकि उसने इंडिया के लिए नया मार्ग खोजने के बजाय एक पूरा का पूरा सेट ऑफ कॉन्टिनेंट ही दुनिया के सामने ला खड़ा किया। जी हां, यहां खोज हुई अमेरिकन कॉन्टिनेंट की, जिसके नॉर्थ और सदर्न कॉन्टिनेंट को कोलंबस के पदचिन्हों पर चलते हुए यूरोप के ही अन्य वॉयेजर्स द्वारा आने वाले कुछ ही दशकों में पूरी तरह एक्सप्लोर कर लिया गया। अब हमें आपको यह बताने की जरूरत नहीं कि अमेरिकन कॉन्टिनेंट की इस खोज की ह्यूमन history और वर्ल्ड पॉलिटिक्स में क्या अहमियत है। जरा सोचकर देखिए, वो कॉन्टिनेंट जहां वर्ल्ड सुपर पावर और स्ट्रॉन्गेस्ट वर्ल्ड करेंसी डॉलर का उद्गम स्रोत यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ही नहीं बल्कि Canada, Mexico, Brazil, Argentina, Chile जैसी पचास से अधिक प्रेजेंट डे कंट्रीज हैं और दुनिया की तेरह परसेंट पॉपुलेशन रहती है। अगर वो ही हमारे आज का हिस्सा ना होता तो हमारा विश्व कैसा होता? इसी तरह Australia, New Zealand, Antarctica etcetera भी आने वाली शताब्दियों में खोजे गए और विश्व की मुख्य धारा से जोड़ दिए गए। हालांकि एक गौर करने वाली बात यह भी है, इन सी एक्सपेडिशंस और आने वाली शताब्दियों में यूरोपियन कंट्रीज द्वारा संपूर्ण विश्व में फैलाए गए साम्राज्यवाद यानी इंपीरियलिज्म और औपनिवेशीवाद यानी कॉलोनियलिज्म का संबंध renaissance में ही आसानी से ढूंढा जा सकता है।
जब यूरोप में renaissance और इनलाइटनमेंट का दौर था और वो रोज नई बुलंदियों को छू रहा था, एशिया, अफ्रीका और अमेरिका के ये देश उससे प्रगति की इस दौड़ में कहीं पीछे छूटते जा रहे थे और उनके इसी पिछड़ेपन का फायदा आने वाली शताब्दियों में इन यूरोपियन कंट्रीज ने उठाया। अगर हम भारत की ही बात करें तो जिस समय ब्रिटिश, डच, फ्रेंच और बाकी यूरोपियन देश भारत पर अपना आधिपत्य जमाने की कोशिश कर रहे थे, हमारा समाज अपने अंधकार युग की सुप्तावस्था में लीन था। जब यूरोपियन कंट्रीज में स्टीम इंजन बेस्ड इंडस्ट्रियलाइजेशन का दौर शुरू हो चुका था, हम तब भी पुरानी लीक पीट रहे थे। और ऐसा सिर्फ हमारे देश के साथ नहीं बल्कि उन सभी के साथ हुआ जो किसी न किसी समय इन यूरोपियन देशों के अधीन रहे। इसके आधार पर शायद यह कहना गलत नहीं होगा कि अगर यूरोप से renaissance और इसके चलते उत्पन्न हुए इनलाइटनमेंट की ये चेन शुरू न होती तो शायद आज world history, वर्ल्ड इकोनॉमिक्स और वर्ल्ड पॉलिटिक्स तीनों ही पूरी तरह से कुछ और ही होते। कंक्लूजन। तो दोस्तों, हमने देखा कि सदियों पहले शुरू हुई एक घटना के कितने दूरगामी परिणाम हुए और विश्व के दूसरे सबसे छोटे कॉन्टिनेंट में आई इस चेतना ने किस तरह संपूर्ण विश्व को बदल कर रख दिया। हालांकि यह बदलाव अभी खत्म नहीं हुए हैं। जैसा हमने कहा कि यह तो एक चेन रिएक्शन है जो आज से लगभग सात सौ साल पहले शुरू हो गई थी, तो इसके परिणाम हमें आने वाले समय में भी देखने को मिलते रहेंगे। Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।